नमस्ते टेरिस कीचर में आपका स्वागत है आज आप मूंफली और धनिया बत्ता की चटनी बनाएंगे यह चटनी खाने में बहुती स्वादिश लगती है और इसे बनाना बहुती आसान है तो चलिए इसे बनाते हैं मैंने यहां रोस्टेट मूंफली, धनिया पत्त, पुदिना पत्त, हरी मिर्च, लाल मिर्च, अद्रक, करी पत्त, सर्शू और नमक लिये हैं मिक्से के जार में रोस्टेट मूंफली डालेंगे इसमें धनिया पत्त, पुदिना पत्त, हरी मिर्च, अद्रक, स्वादर नुशार नमक और थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे पीस लेंगे इसे कटोडे में निकाल लेंगे चलिए अब हम इस पर तरका लगाएंगे तरका लगाने के लिए तरका पैन में एक चम्म तेल डालेंगे और इसे गर्म करेंगे तेल गर्म हो गया है इसमें एक चम सरसो लाल मिर्च और कड़ी पत्ता डालेंगे और इसे इस पट डालेंगे इस चटनी को आप डोशा, इटली, उत्पम, रोटी, चावल सभी के साथ खा सकते हैं यह खाने में बहुती स्वादिश लगता है तो लीजिए मुंखवले और धनिया पत्ता की चटनी तयार है नहीं बाद